हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि M2 royal pass की RP lock कब होने वाली है, साइकिल वन सीजन वन की लास्ट डेट क्या है, आप कब तक रैंक पुश कर सकते हो, जो नया रॉयल पास आने वाला है M3 या फिर साइकिल वन सीजन टू कब रिलीज होने वाला है, और 1.6 update जो कि आने वाला है PUBG मोबाइल और BGMI के अंदर उसकी RELEASE DATE बताऊंगा। तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहो, कुछ भी स्किप मत करो। उससे पहले अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल नोट से भी ऑल पर सेट कर दे और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए बनाता रहता हूँ और आगे भी लाता रहूंगा। इसलिए यार वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो आप ये देख सकते हो, ये है 1.5 का अपडेट। तो बहुत ही जल्द 1.6 का अपडेट आने वाला है। तो 1.6 का अपडेट आने वाला है PUBG मोबाइल के अंदर 14 सितंबर को, तो आप देख सकते हो। और फिर उसके बाद BGMI के अंदर आ जाएगा। तो BGMI के अंदर 14 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक आ सकता है, क्योंकि BGMI के अंदर थोड़ा लेट आता है, क्योंकि पिछले टाइम भी अपडेट जब आया था 1.5 का तो एक या दो दिन बाद ही BGMI के अंदर आया था। तो सबसे पहले 1.6 का अपडेट हमें PUBG मोबाइल के अंदर ही दिखाई देगा, फिर उसके बाद BGMI के अंदर आएगा। पर क्या पता अगर BGMI के अंदर उन्होंने 1.6 के अपडेट के चेंजेस किए होंगे तो फिर हमें 14 सितंबर को ही देखने को मिलेगा। पर एक्सपेक्टेड डेट यही है, 14 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक BGMI के अंदर आ जाएगा। अगर आपको जानना है कि 1.6 update में कौन सा मोड आने वाला है तो उसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाई है। तो ये वाला मोड आने वाला है 1.6 update में, इसका नाम है फ्लोरा मेनांस। तो आप आई बटन पर इस वीडियो को देख सकते हो, मैंने फुल डिटेल में एक्सप्लेन किया है उस मोड के बारे में। तो नेक्स्ट आता है कि M2 royal pass कब खत्म होने वाला है, उसका RP lock कब होगा। तो जब हम M2 के रॉयल पास के अंदर जाते हैं तो हमें यहाँ 16 सितंबर दिखाई देता है, पर ये रॉन्ग है क्योंकि एक नई कंसेप्ट आई है या फिर नए चेंजेस आए हैं। तो मैं आपको ऑफिशियल दिखाता हूँ। तो BGMI ने ऑफिशियली एक पोस्ट की थी, या फिर आप न्यूज़ सेक्शन में उनकी जाके पढ़ सकते हो। तो ये है ऑफिशियल वेबसाइट। तो यह क्लाइंट पैच नोट लाई थी, dear Battlegrounds Mobile India fans. तो आप देख सकते हो। तो यहाँ नीचे जब हम जाते हैं तो आपको मैं सीधा दिखा देता हूँ तो उन्होंने क्या चेंजेस किए थे। तो पैच शेड्यूल था ये डेट्स के रिगार्डिंग, तो आप देख सकते हो चेंजेस रॉयल पास शेड्यूल। तो इन गेम के अंदर वो 16 सितंबर दिखाता है, जो कि वो रॉन्ग है क्योंकि नया अपडेट आ गया है। तो आप ये देख सकते हो लास्ट डे है M2 royal pass का 17 सितंबर साढ़े पाँच बजे सुबह according to Indian standard time. तो अगर आप ये पाकिस्तान से देख रहे हो, नेपाल से या फिर आउट ऑफ इंडिया देख रहे हो तो फिर आप आपके अकॉर्डिंग आप टाइमिंग देख लेना। मैं साढ़े पाँच बोल रहा हूँ according to Indian standard time. तो आपको मैं डिटेल में बताता हूँ। तो M2 royal pass RP lock कब होने वाला है, तो RP lock होने वाला है 17 सितंबर को साढ़े पाँच बजे सुबह AM according to Indian standard time. तो 17 सितंबर तक साढ़े पाँच बजे सुबह से पहले आप अपना M2 royal pass को 50 कर सकते हो या फिर कुछ भी रिडीमेबल आइटम्स रहे तो फिर आप वो रिडीम कर सकते हो, क्योंकि इसके बाद वो लॉक हो जाएगा, फिर आप कुछ भी नहीं वहाँ से रिडीम कर पाओगे। तो नेक्स्ट आता है साइकिल वन सीजन वन कब खत्म होने वाला है। तो इन गेम जब आप सीजन के ऊपर क्लिक करते हो तो लेफ्ट साइड में अपर कॉर्नर पर आपको दिखाई देगा कि 17 सितंबर को साइकिल वन सीजन वन खत्म होने वाला है, जो कि वो राइट है। पर इसके अंदर भी एक चेंजेस है जो क्लाइंट पैच नोट में उन्होंने ऑफिशियली बताया था। तो एक नया सिस्टम उन्होंने ऐड किया है। तो साइकिल वन सीजन वन की रैंक पुश एक दिन पहले ही खत्म होने वाली है। तो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो लास्ट डे होने वाला है साइकिल वन सीजन वन का रैंक पुश का। जो भी बंदे एस पुश कर रहे हैं या फिर एस मास्टर एस डोमिनेटर, तो वो कब तक पुश कर सकते हैं? तो वो 16 सितंबर सुबह साढ़े पाँच बजे तक ही पुश कर सकते हैं। अगर आप इसके बाद पुश करोगे तो फिर आपके टीयर में प्लस भी नहीं होगा और माइनस भी नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने एक नया कंसेप्ट लाया है जो क्लाइंट पैच नोट में उन्होंने बताया, तो वो भी मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो एक नया कंसेप्ट ले सकते हो या फिर चेंजेस, तो नो प्लस और नो माइनस इन टीयर। तो 16 सितंबर साढ़े पाँच बजे सुबह से लेकर 17 सितंबर 7:29 AM तक अगर आप रैंक पुश करोगे या फिर क्लासिक मैच खेलोगे तो आपके टीयर में कुछ भी ऐड नहीं होगा, मतलब आपकी टीयर प्रमोट भी नहीं होगी और डिमोट भी नहीं होगी, आपका प्लस भी नहीं होगा और माइनस भी नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने क्लाइंट पैच नोट में ये बताया था। तो आप देख सकते हो यहाँ नीचे battle evolution points not counted during this period, तो ये नया पीरियड उन्होंने ऐड किया है सी वन एस वन में, आप देख ही सकते हो 16 सितंबर से लेकर 17 सितंबर साढ़े सात ए एम तक। तो लास्ट डेट रैंक पुश की होने वाली सी वन एस वन में, जो कि है 16 सितंबर साढ़े पाँच ए एम तक। तो अगर आपको नहीं पता कि आप कौन से टीयर पर डिमोट होने वाले हो तो आप इस वीडियो को आई बटन पर देख सकते हो। मैंने साइकिल वन सीजन टू की टीयर रीसेट फुल डिटेल में एक्सप्लेन की है, तो आप आई बटन पर इस वीडियो को देख सकते हो। तो नेक्स्ट आता है सीजन एंड टीयर रिवॉर्ड्स कब मिलेंगे, मतलब साइकिल वन सीजन वन के रिवॉर्ड्स हमें कब मिलेंगे, तो वो मिलने वाले हैं सत्रह सितंबर को सुबह साढ़े सात बजे according to Indian standard time. तो सेवनटीन सितंबर को आपको साढ़े सात बजे टाइटल मिल जाएगा, नेम टैग मिल जाएगा, इफेक्ट मिल जाएगा और जो सिल्वर रहता है अकॉर्डिंग टू टीयर तो वो आपको मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट है फिर नया सीजन कब स्टार्ट होने वाला है। नया सीजन जो कि है साइकिल वन सीजन टू और M3 royal pass, तो वो आने वाला है सत्रह सितंबर को साढ़े सात बजे सुबह according to Indian standard time. तो नया सीजन स्टार्ट होने वाला है सेवनटीन सितंबर को साढ़े सात बजे और साढ़े सात बजे से ही रैंक पुश स्टार्ट हो जाएगी। तो बाकी बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं और M3 royal pass की लीक्स भी अपलोड किए हैं, तो आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में। Till then see you, bye bye, thanks for watching.